नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। दो एशियाई मुल्क आर्मेनिया और अजरबैजान में नागोर्नो काराबाख को लेकर के जो जंग छिड़ी है वो दिन प्रतिदिन गंभीर रूप लेती जा रही है। रूस ने 10 अक्टूबर को ये कोशिश की थी कि किसी तरीके से शांति बहाली हो जाए और युद्ध विराम हो जाए। दोनों देश के विदेश मंत्रियों को बिठाया भी था, लेकिन ज़मीन पे वो समझौता लागू नहीं हो पाया। और अब जो खबर आ रही है वो बहुत ही खतरनाक खबर है कि आर्मेनिया ने जो अजरबैजान का दूसरा बड़ा शहर है गांजा, उस पर missile अटैक किया है, जिसमें पाँच लोगों के मारे जाने की खबर है और 35 से अधिक घायल हुए हैं, भारी तबाही हुई है। इसके बाद अजरबैजान के जो राष्ट्रपति है इल्हाम अलीयेव, उन्होंने अभी थोड़ी देर पहले देश को संबोधित किया है और कहा है कि आर्मेनिया ने जो है ये war crime किया है, उसके दो शहरों पे जिस तरीके से उसने missile अटैक किया है और सिविलियन को क्षति पहुंचाई है, वो जो है बहुत ही गंभीर व ख़तरनाक है। लेकिन उन्होंने देश के लोगों से धैर्य रखने और जो है लड़ाई को लड़ाई की तरीके से लड़ने की बात कही है। अब सवाल इसमें ये उठ रहा है कि जिस तरीके से टर्की खुले तौर पे अजरबैजान को सपोर्ट करता है और आर्मेनिया अब नागोर्नो काराबाख से निकल करके दूसरे शहरों को निशाना बना रहा है, क्या कहीं हम तीसरे विश्व युद्ध की तरफ तो नहीं बढ़ रहे हैं? क्यों यूएन तमाशबीन बना हुआ है? America, फ्रांस, रूस समेत तमाम देश अपील कर चुके शांति की, युद्ध बंद करने की, युद्ध विराम करने की, लेकिन दोनों देश मानने को तैयार नहीं है। कि इसका मतलब कहीं ये तो नहीं कि अभी गंभीरता से शांति बहाली और सीज फायर के लिए प्रयास ही नहीं किया गया। आपको बता दें कि जिस नागोर्नो काराबाख को लेकर के जंग हो रही है उसका क्षेत्रफल चौवालीस सौ वर्ग किलोमीटर है। रूस से जब दोनों देश अलग हुए थे उसके बाद ये क्षेत्र अजरबैजान के हिस्से में आया, लेकिन आर्मेनिया के जातीय समूह ने इस पर कब्जा कर लिया और ये आर्मेनिया के कंट्रोल में चला गया। अब आर्मेनिया इस पर अपना कंट्रोल छोड़ने को तैयार नहीं है और अजरबैजान बिना इस पर कंट्रोल लिए वापस हटने को तैयार नहीं है। दोनों देश इसको लेकर के कई बार भिड़ चुके हैं। 80 के दशक के लास्ट और 90 के दशक के शुरुआत यानी चौरानवे तक इसको लेकर के भीषण जंग हुई। इसके अलावा 2016 में भी और बीच-बीच में भी इसको लेकर के संघर्ष होता रहा है, लेकिन अभी तक न तो दोनों देश मिलकर के और न ही दुनिया इसका समाधान निकाल पाई। जबकि इसका समाधान इसलिए निकालना जरूरी है कि कहीं ऐसा न हो कि ये तीसरे विश्व युद्ध का केंद्र बन जाए। जितनी जल्दी सीज फायर हो, शांति बहाली हो, वो दोनों देशों के हित में है और दुनिया के हित में है, लेकिन इसके लिए गंभीरता से प्रयास करना होगा। यूएन कब तक तमाशबीन बना रहेगा? इस खबर पे हमारी नज़र बनी हुई है। जैसे ही कोई अपडेट मिलेगा हम आपको बताएंगे। आप देखते रहिए InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना।